नमस्कार, कैसे हैं आप? पटना की रैली में अरविंद केजरीवाल पहुंचे और भाग लिए। अरविंद ने भारी शर्त रखी थी कांग्रेस के सामने में और उस बैठक के सामने में, ये कि जो केंद्र सरकार अध्यादेश लेकर आई है दिल्ली में ट्रांसफर पोस्टिंग की, जब तक इस पर सहमति नहीं होगी हम इस बैठक में शामिल नहीं होंगे। अकर रहे थे केजरी, लेकिन सबने उन्हें भगा दिया और उनकी कोई अहमियत नहीं रही कि इस मुद्दे को उस बैठक में ना उठाने की शर्त कांग्रेस ने रखी थी। और किसी को भी कांग्रेस की जरूरत है, केजरी की क्यों? तो केजरी भाग लिए पटना से। अब वो केजरी लगातार पहले से ही सोनिया गांधी, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, rahul gandhi से समय के लिए गिड़गिड़ाते रहे, किसी ने उन्हें समय नहीं दिया। कांग्रेस ट्रांसफर पोस्टिंग के धंधे में कमाई के लिए केजरी के साथ आना नहीं चाह रही। कांग्रेस को लग रहा है कि इस केजरी ने दिल्ली गबन कर लिया, उनसे छीन लिया, फिर पंजाब भी छीन लिया, अब राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में भी केजरी कूदने वाले हैं। बेंगलुरु में वो कूद करके कांग्रेस के वोट काट चुके हुए हैं। किसी तरह से कांग्रेस वहां सरकार तो बना पाई, लेकिन केजरी वहां भी कांड करने वाले थे। इसी केजरी को कांग्रेस सजा देना चाह रही है, लेकिन इस सजा का मजा सोनिया गांधी केजरी को भोज देकर देना चाह रही है। दरअसल सोनिया के डिनर पार्टी में केजरी को भी निमंत्रण मिला है, तो केजरी क्या डिनर का आनंद लेने जाएंगे? और जाएंगे तो क्या पाएंगे? क्योंकि उनकी शर्त तो यही थी कि उस बैठक में वो तभी शामिल होंगे जब अध्यादेश पे चर्चा होगी, और कांग्रेस अध्यादेश के चर्चा करने के मूड में नहीं है, तो केजरी को बुलाया क्यों है? और केजरी नहीं जाएंगे तो क्या होगा? केजरी कांग्रेस से बगावत करने की क्या कीमत चुका सकते हैं, ये सोनिया सेना बेहतर जानती है। दरअसल केजरी के ऊपर जेल जाने का तलवार लटक रहा है। नौ घंटे cbi ने उन्हें उल्टा लटका कर जब पूछा तो उन्हें समझ में आ गया कि जेल जाने की बारी उनकी है। उनका सिसोदिया छह महीने से जेल में है, साल भर से ज्यादा समय से सत्येंद्र जैन जेल में है और रहमो करम पे जमानत पे है बीमारी के बहाने से। केजरी को यह पता है कि अभी तो शिक्षा घोटाला खुला, स्वास्थ्य घोटाला खुला, मनी लॉन्ड्रिंग का खेल खुला, यदि शिक्षा घोटाला खुला तो अतिशी जेल जाएगी।
और साथ साथ केजरी का भी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जब इसी केजरीवाल से पूछा था कि तुम जब ये कहते हो कि रैपिड रेल के लिए तुम्हारे पास पैसे नहीं हैं और तुम एड पर अरबों रुपए खर्च कर रहे हो, तो पैसा कहां से आ रहा है? तो इसका मतलब एड के खेल में MEDIA के साथ उस षड्यंत्र में केजरी जेल जाने का डर केजरी को सता रहा है और इन सब के डर से केजरी को बचा रहे हैं कांग्रेस पार्टी के वकील abhishekmanusinghvi। सिंघवी ही सत्येंद्र जैन के वकील हैं, सिंघवी ही सिसोदिया के वकील हैं और सिंघवी ही केजरी के भी वकील होंगे। तो सिंघवी को से सहला सहला करके सोनिया असली मजा केजरी से ले रही है। केजरी यदि कांग्रेस से बगावत किए तो सिंघवी जेल भिजवा सकते हैं, क्योंकि सिंघवी की ताकत सुप्रीम कोर्ट में है, ये केजरी को पता है, क्योंकि इसी सिंघवी ने किस तरह से पवन खेरा को बचाया, यही सिंघवी लगातार बचा रहे हैं उनके कुनबे को। इसी सिंघवी ने सत्येंद्र जैन को बड़ी चालाकी से सुप्रीम कोर्ट से जमानत दिलवाई थी और इसी सिंघवी ने एक दांव चला है सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें मनीष सिसोदिया को जमानत मिलने की चांस बढ़ गई है। छह महीने से जेल चल रहे सिसोदिया को delhi high court ने दो दो बार बेल रिजेक्ट किया, लेकिन सिंघवी ने सुप्रीम कोर्ट में सिसोदिया की पत्नी को आधा विकलांग बता करके रहम की भीख मांगी है। सिसोदिया जेल से बाहर आ जाएंगे सिंघवी के रहमो करम पे। तो क्या केजरी कूद पाएंगे अध्यादेश के नाम पर, या सिर्फ भोज खा करके चुप्पे चापे घर आ जाएंगे? तो केजरी को असली नकेल अब कांग्रेस कस रही है और उसका पूरा कांड कर रही है। भोज में जाना ये तय करेगा कि केजरी का ऊंट किस करवट बैठ रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।